श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मेरे प्यारे सभी दर्शकों, हम आप सभी लोगों को नए साल के उपहार में ढेर सारे बधाइयाँ देता हूँ। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस बार का जो 2024 naya saal, जो 1 जनवरी के दिन ही आप जो कुछ उपाय ज़रूर कर लें, जिससे आपके जीवन में जन्म जन्म से चली आ रही है गरीबी है, समस्याएं हैं, पैसों की दिक्कत है, संतान सुख है, ऐसी कुछ जो है होती है कि जो आपके जन्म जन्म से चली आ रही है आपके साथ में, आप हमेशा परेशान रहते हैं। तो अगर इन समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं तो 1 जनवरी मतलब 1 जनवरी 2024 का जो दिन है, सोमवार का दिन पड़ रहा है। सोमवार का दिन बहुत ही अच्छा दिन होता है और सोमवार का दिन जो भगवान शिव का दिन होता है। तो मैं चाहता हूँ कि भगवान शिव का जो दिन है सोमवार का दिन, कुछ जरूर ही जबरदस्त उपाय कर ही लीजिए। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सफ़ेद आंकड़े का जो पुष्प होता है, सफ़ेद आंकड़े का जो दूध होता है, सफ़ेद आंकड़े का जो जड़ होता है, इसके बहुत ही जबरदस्त तांत्रिक उपाय बताएंगे। तांत्रिक उपाय बताने के साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ इसके औषधि गुणों को भी बात करेंगे। तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं आखिर सफ़ेद आंकड़े का जो जड़ है किस तरीके से, किन बीमारियों के लिए तथा किस तरीके से इसके तांत्रिक उपाय क्या है, जो हमारे घर में जो हो रही है तकलीफ है, समस्याएं हैं जो हमारे साथ में अनहोनी घटनाएं हो रही है, मेरी काम जो पूरे नहीं हो रहे, ऐसे कुछ अनेक प्रकार के जो समस्याएं हैं, बस आप चाहते कि भोले बाबा की कृपा लग जाए तो हर तरीके का आपका भोले बाबा रक्षा करेंगे। बस आपको 1 जनवरी सोमवार के दिन इस उपाय को कर लीजिएगा, आंख बंद करके भोले बाबा आपके साथ खड़े होंगे। तो चलिए हम लोग इसके तांत्रिक उपायों को पहले समझ लेते हैं, तब जाकर के इसके औषधि गुणों को भी बात करते हैं। ठीक है, अगर तांत्रिक उपाय में पहला नंबर का जो जबरदस्त उपाय है यह होता है कि आपके शादी के 10 साल हो गए, 12 साल हो गए, 13 साल हो गए हैं, लेकिन संतान सुख नहीं मिल रहा है। और यह जो मैं उपाय बता रहा हूँ, मैं इसे हवा हवाई नहीं बता रहा हूँ। Pradeep Mishra ने खुद अपने कथा में भी कहा और प्रमाण भी है इसके। और जो लोग झाड़ फूक वाले काम करते इसी के जड़ का उपाय करते हैं। संतान प्राप्ति के लिए बहुत ही जबरदस्त यह उपाय है। बस भोले बाबा की भक्ति करना होगा, साथ में इन उपायों को कर लीजिए। देखिए आपको अवश्य, चाहे 13 साल हो गए चाहे 15 साल हो गए, आपको संतान सुख अवश्य ही मिलेगा। कैसे करना है इस चीज़ों को बहुत ही बारीकी से समझना है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर जो दिखाई दे रहा है, सफ़ेद आंकड़े का पौधा, सफ़ेद आंकड़े का दूध, लेकिन दूध की बात नहीं है, ना तो पत्ते का ना तो फूल का, इसका इस्तेमाल आपको नहीं करना है, बल्कि आपको लाना है क्या, सफ़ेद आंकड़े का जड़। लेकिन जब आप सफ़ेद आंकड़े की जड़ लाए, तो जड़ लाने से पहले उसको निमंत्रण देना जरूरी है। शाम के समय में ही जाकर के उसको निमंत्रण दे आइए। निमंत्रण देने के बाद ही आप अगली सुबह आप जो है उसको लाइएगा और सुबह के समय ही इस काम को करना है, 1 जनवरी के दिन, ठीक है, सोमवार के दिन आपको छोटा सा जो है उसके जड़ को लाना है, पूरा नहीं ताकि जैसे पेड़ ही सूख जाए। ऐसे करेंगे तो प्रकृति को नुकसान होता है, तो बिल्कुल ही ऐसा काम नहीं करना। थोड़ा सा आप उसको जड़ को निकाल करके लाना है और उस जड़ को अच्छे से जो है धुल करके लाना है। और जब, जब आप जड़ को निकालते हैं तो उस जड़ को किसी लोहे के खुरपी से, कुदाल से नहीं इस्तेमाल करना है, बल्कि किसी लकड़ी से ही आपको उसके जड़ों को काटना है। थोड़ी सी परेशानी होगी, कठिनाई होगी, लेकिन उसको वैसा ही करके लाना है। ओके, जब आप उसके जड़ों को लाते हैं अच्छे से धो करके आप जो अपने घर के पूजा मंदिर में बैठ जाएं, या अपने घर के पूजा मंदिर में नहीं बल्कि आपको जड़ ले लेना है और एक लाल कपड़ा छोटा सा ले लेना है और लाल मोली धागा लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में चले जाना है, ठीक है। जब आप भगवान शिव के मंदिर में चले जाते तो वहाँ पर आपको उनके पास में ही बैठ करके क्या करना है कि उसके जड़ को सबसे पहले शिवलिंग पर आपको 21 बार घुमाना है। लेकिन क्या बोलते हुए घुमाना है, तुम रुका महादेव जी का नाम लेते हुए, ठीक है, उसके जड़ को 21 बार घुमाना है, ठीक है। 21 बार घुमाने के बाद जो है उस जड़ को लाल कपड़े में अच्छी तरीके से ऐसे लपेट देना है ताकि इसको जब आप यूज करें शरीर में तो चुभे नहीं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसको लाल कपड़े में लपेट देना है अच्छे से। लाल कपड़े में लपेटने के बाद जो आपने मोली धागा लिया है उस मोली धागे को क्या करना है, उसमें बांध देना है मोली धागे से। अब मोली धागे से ऐसा बांधना अपने साइज के हिसाब से। जो भी महिलाएं हैं, जो भी पत्नियां ऐसी अगर झेल रही हैं, समस्या झेल रही है, तो उस महिला के लिए खास तरीके से यह उपाय है। भगवान शिव के मंदिर में जाकर के वह महिलाएं जो इस उपाय को करें, करने के बाद जो है आप उसको अपने कमर में बांध देना है, ठीक है। बांधने के बाद वहाँ पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप भी करना है। 108 बार भगवान शिव के इस मंत्र को जाप करने के बाद वहाँ पर बेलपत्री और एक लोटा जल जो जरूर अर्पित करें। और आपको भगवान शिव का सच्चे दिल से भक्ति भी करना है और हर सोमवार को उनको एक लोटा जल तथा बेलपत्री जरूर ही अर्पित करना है, ठीक है। इन उपायों को करने के साथ साथ एक और उपाय करना है, तब जाकर आपको संतान अनुभूति 100% ही हो जाती है। आपको वहीं पर भगवान शिव के लिंग के सामने जहाँ पर जो है नंदी महाराज का स्थान होता है उसके पास में आपको बैठ करके, ठीक है, आपको क्या करना है, एक जो है पीपल का पत्ता लेना है, ठीक है, एक पीपल का पत्ता लेना है, लेकिन सबसे पहले क्या करना है कि उसको, इस उपाय को घर में ही कर लेना है। एक पीपल का पत्ता लेकर के और आपको गाय का दूध, अगर देसी गाय का दूध रहता तो बहुत ही बेस्ट है, छोटे से गिलास में तो आप एक देसी गाय का दूध ले लीजिए और उसको उस गाय के दूध में डाल करके उसको बॉयल करना है, ठीक है। बॉयल करने के बाद जो है आपको जब उसका रस जो है उस पीपल के पत्ते का रस उसमें अच्छे से चला जाता है तो पीपल के पत्ते को निकाल दीजिए और उस दूध को लाइए गिलास में कर करके भगवान शिव के मंदिर में, ठीक है, उसको लाइए और भगवान शिव के जो लिंग होता है उनसे टच करा करके तुमरुका महादेव जी का नाम लेकर के आप जो इस दूध को पी लीजिए। और यह दूध जो केवल महिलाओं को ही पीना, ना कि पुरुष को नहीं पीना, ठीक है। और इस जो दूध को पीना है सात दिनों तक लगातार जो है इस काम को करना है। भगवान शिव के लिंग के सामने आकर के ऐसा दूध बना करके आपको पीना है। और इस उपाय को करते हैं सात दिन तक तो तुमरुका जो महादेव जी की जब कृपा लगेगी तो अवश्य ही आपको संतान सुख मिलेगा। और इससे जो जड़ का उपाय है, दूध को तो मात्र सात दिनों तक पीना, लेकिन जो जड़ को आपने कमर में बांधा, जो भी महिलाएं जो भी स्त्रियां अपने कमर में बांधा, कुछ लोग पूछते हैं कि आखिर कमर में कब तक बांधे रखना है, तो जब तक आपको संतान सुख मिल नहीं जाता है, अर्थात जब तक आपकी डिलीवरी हो नहीं जाती है, तब तक आपको अपने कमर में बांधे रखना है। और यह जो उपाय बहुत ही कारगर होता है, बस आपको भगवान भोलेनाथ पर, भगवान शिव पर भरोसा करना होगा। जब महादेव की कृपा लग जाएगी, महादेव को ऐसा लगेगा कि हाँ आप में सच्ची भक्ति है, तो अवश्य आपको संतान सुख की अनुभूति मिलना ही मिलना, ठीक है। ऐसा भी तांत्र शास्त्र में है कि अगर जो ये मदार का जो जड़ होता है, अगर कोई भक्त जो है महादेव का, क्योंकि जो मदार का पेड़ होता है अगर साढ़े ग्यारह साल वर्ष पुराना हो जाता तो उसके जड़ में जो भगवान श्री गणेश, जिसे प्रथम पूज्य गणेश देवता कहे जाते हैं, उनके सूंड की आकृति बन जाती है, ठीक है। इसलिए अगर कोई ऐसा भी भक्त होता है जो महादेव का भक्त है, अगर रोज मदार के जड़ में ले जा करके एक लोटा जल भी अगर अर्पित करता है तो भगवान शिव विशेष तरीके से प्रसन्न होते हैं, साथ ही भगवान श्री गणेश भी प्रसन्न होते हैं, ठीक है। आप जो है जो मदार का जड़ है तो उसका तो आपने उपाय कर लिया, लेकिन मदार का जो फूल होता है और वहाँ से जो फल निकलते हैं उसको फल से अगर आप जब पक जाता तो उसमें रुई निकलते हैं, रुई, अगर उस रुई का आप जो बत्ती बना करके अगर भगवान शिव के लिए जलाते हैं, भगवान श्री गणेश को प्रसन्न करने के लिए उसके रुई का बाती बनाकर अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो भगवान शिव तथा भगवान श्री गणेश बहुत ही प्रसन्न होते हैं, क्योंकि आपने मदार की रुई का आपने इस्तेमाल किया। तो इस तरीके से ऐसे कई सारे भी तांत्रिक उपाय हैं जो मैं किसी अगले वीडियो में डिस्कस कर देंगे, लेकिन आज क्योंकि वीडियो बहुत अधिक लंबा हो जाएगा, अब हम बात कर लेते हैं इनके औषधि गुणों के बारे में।
ये जो मदार का पेड़ है, सफ़ेद आंकड़े का पेड़ जो होता है, वैसे इसके कई प्रकार के होते हैं, लेकिन कुछ फूल जो सफ़ेद आते हैं, कुछ सफ़ेद नीले में आते हैं, कुछ लाल बैंगनी में होते हैं, जो सफ़ेद सफ़ेद चित्तियाँ भी होती हैं, ऐसे कई प्रकार के इसके जो है पुष्प निकलते हैं। लेकिन औषधि गुणों में जो सफ़ेद पुष्प वाले होते हैं वही जो है बहुत ही कारगर होते हैं, क्योंकि बाकी जो नीला वाले लाल वाले होते हैं वो थोड़े से विषैले होते हैं, जिसकी वजह से उनको खाने में उतना ज़बरदस्त जो है, हाँ एक्सटर्नल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन खाने में आपको सफ़ेद वाला भी फूल आपको इस्तेमाल करना है। इसका फूल जो छोटा कलर का होता है, सफ़ेद कलर का भी हो सकता है, लाल बैंगनी की छोटी छोटी चित्तियाँ होती हैं और एक कटोरी नुमा होता है, ठीक है। और सफ़ेद आंकड़े का जो पेड़ होता है आपको बंजर ज़मीन पर खुले स्थानों पर अपने आप ही निकल आते हैं। इसलिए आपको अगर सफ़ेद आंकड़े का पौधा मिलता है तो उसको काट करके फेंकना नहीं है, बल्कि इसका जो औषधि गुण है जो हमारे शरीर में कई सारे ऐसे समस्याओं को भली बात ठीक कर सकता है, ठीक है। इन चीज़ों को भी जानना बेहद ही ज़रूरी होता है। तो इसके औषधि गुणों के लिए हम लोग जान लेते हैं किस बीमारी में किस तरीके से कारगर होता है। पहला नंबर का जो यह फ़ायदा हमारे शरीर के लिए दे सकता है वह दांत दर्द में अच्छा खासा कारगर होता है। दांत दर्द के लिए कैसे करना है थोड़े से सावधानी से इसको समझ लेना है। जब भी आप इस मदार के पत्ते को तोड़ने जाते हैं, मदार के फूल को तोड़ने जाते हैं, तो उसका जो दूध निकलता है, ठीक है, उसका पत्तों को तोड़ेंगे, फूल को तोड़ेंगे तो थोड़ा सा दूध निकलता है, और वह जो दूध बस आपके आंखों से दूर ही रखना है, बाकी कहीं पर चला जाए कोई नुकसान नहीं जाएगा। आंखों में इसका दूध नहीं बस जाना चाहिए। तो इस कारण से अगर आप जाते हैं तो बहुत ही बारीकी से सावधानी से, या इससे बेहतर है कि आप जो चश्मा लगाकर ही जाएं, ठीक है, तो आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान का कोई डर नहीं रहेगा। ओके, तो दांत दर्द के लिए आपको क्या करना है, इसका जो दूध होता है उसका दूध और घी बराबर मात्रा में लेना है। अगर आपने चार बूंद दूध लिया है तो चार बूंद जो है घी भी ले लीजिए, एक चम्मच दूध लिया तो एक चम्मच घी लीजिए। इसका दूध ज़्यादा निकलता है, इसके दूधों को पीना नहीं, कभी मत ऐसा मत करिए कि गाय का दूध जैसे पी ले, नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल काम नहीं करना है। दूध सफ़ेद कलर का है कि जो निकलता है उसी को दूध कहा जाता है। तो उसके दूध और घी को बराबर मात्रा में मिला करके रुई का फाहा बनाइए और रुई के फाहा में डुबो ले, और डुबो करके आपको जहाँ पर भी दांत दर्द बनना है, जहाँ पर भी दांत दर्द करे उस जगह पर आपको रुई का फाहा बना करके दबा लेते हैं। बस कुछ समय तक इस दांत के पास रखने से दांतों का दर्द हमेशा के लिए छूमंतर हो जाता है, तुरंत इसका रिस्पांस मिलता है। अगर लगातार इसको कुछ दिनों तक कर लेते हैं तो दांत दर्द हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म, ठीक है। तो दांत दर्द के लिए यह जो है फायदेमंद साबित होता है। दूसरा नंबर का जो उपाय है, दांत खाज में भी अच्छा खासा कारगर होता है। तो दांत खाज के लिए क्या करना है कि आप इसके डायरेक्ट अगर हिम्मत है, कलेजा है, तो इसके डायरेक्ट दूध को ही लगा सकते हैं, क्योंकि जब डायरेक्ट दूध को लगाएंगे तो बहुत अधिक जलन होता है।
ठीक है, तो आप शायद उसको सहन ना कर सके, इसलिए आप जो इसके दूध में थोड़ी सी शहद मिला लें तो जलन कम हो जाएगा। ठीक है, तो दूध में आप थोड़ी सी शहद मिला करके दाद वाले स्थान पर जो अगर आप लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी कारगर होता है। कैसा भी ज़बरदस्त जो दाद खाज हो, अगर आप उसको सहन कर सकते हैं, जो इरिटेट करेगा तो आप वैसे ही दूध को लगा लें, लेकिन बहुत ही इरिटेट, इसलिए आप शहद मिला करके करते हैं तो इरिटेशन नहीं होता है। ठीक है, तीसरा नंबर का जो फ़ायदा है, कान दर्द के लिए भी अच्छा खासा ज़बरदस्त कारगर होता है। कान दर्द में करना क्या है, जो इसका पीला वाला पत्ता होता है, आप मदार के पौधे के पास जाएंगे तो इसमें पीले पत्ते होते हैं, तो पीली पत्ती को आपको क्या करना है, लाना है और उसको घी में अच्छे से चुपड़ करके आग पर सेक लेना है। आग पर सेकैया करने के बाद उसको निचोड़ना है। ठीक है, निचोड़ने के बाद जो इसका रस निकलेगा ना, निचोड़ने के बाद सेकने के बाद जो गर्म जब हो जाएगा तो इसमें से रस निकलेगा, निचोड़ेंगे तो, और इसी का रस जो है आपको कान में डालना है। अगर दोनों कानों में दर्द होता है तो दोनों कानों में डालिए, जिस कान में दर्द होता है उस कान में आपको डालिए। ठीक है, यह कान दर्द जो है में अच्छा खासा कारगर साबित होता है। अगला नंबर का जो फायदे की मैं बात करता हूँ, मिर्गी के लिए अभी ज़बरदस्त साबित होता है। जो सफ़ेद आंकड़े का जो पौधा आपको बहुत ही आसानी से गांव में रहते हो, शहर में रहते हो, कहीं पर भी बहुत आसानी से मिल जाते हैं, तो मिर्गी के लिए अच्छा खासा कारगर होते हैं। करना क्या है आपको, इसका जो फूल होता है, इसके फूल का इस्तेमाल करना सफ़ेद आंकड़े वाला। तो आपको इसका फूल एक भाग लेना है तो तीन भाग जो है गुड़ लेना है। अगर मान के चलेगा इसको वेट करके लेते हैं तो दो ग्राम अगर फूल है तो छः ग्राम क्या लेना है, गुड़ इसमें मिलाना है और इसको पीस करके आपको सुखा लेना है। सुखाने के बाद गुड़ के साथ आपको इसको पीसना है, सुखा लेना है। सूखने के बाद जो मटर के दाने के आकार को है गोली गोली बना लेना है। ठीक है, मटर के दाने के आकार छोटी छोटी गोली बना लेना है और उस गोली को आपको सुबह और शाम, मतलब दिन में दो बार एक एक गोली बस आपको लेना है। जिस भी व्यक्ति को मिर्गी का दौरा आता है उस व्यक्ति को एक एक गोली अगर सुबह शाम बस मात्र लेते हैं तो एक महीना तक लगातार लेने से जो मिर्गी के दौरे होते हैं उसमें आपको काफ़ी अत्यधिक जो सुधार देखने को मिलता है। कुछ लोगों तक को तो जड़ से ही खत्म हो जाएगा, मतलब खाने के बाद कभी उनको मिर्गी का दौरा ही नहीं पड़ा। ऐसा ज़बरदस्त जो है ये मिर्गी में रामबाण साबित हो सकता है। ठीक है, अगला नंबर के यदि फायदे की बात किया जाए तो यह बवासीर के रोगियों के लिए भी बहुत अच्छा, क्योंकि बवासीर जब हो जाता है ना तो बेचारे छुप छुप करके दवा लोग कराते रहते हैं, उसके बावजूद भी काम नहीं करता है। और कुछ लोग तो ऑपरेशन तक भी कराते हैं लेकिन ऑपरेशन सफल नहीं। इसका बस उपाय जो आयुर्वेदा में ही, इन औषधियों में ही है, लेकिन लोग भरोसा नहीं करते, ऑपरेशन कराते जाते हैं। बिल्कुल ही आपको यह मदार का जो जड़ है, मदार का जो दूध है, बिल्कुल ही ख़त्म कर सकता है बवासीर की। आपको कैसा करना, कैसे सूर्योदय से पहले इसको इस्तेमाल करना है। आपको मदार का जो दूध है तीन बूंद लेना है, तीन बूंद दूध लीजिए और उसको बतासे में मिला लीजिए। तीन बूंद दूध को लेकर के बतासे में अच्छी तरीके से मिला करके आपको बस डाल करके उस बतासे को खा लेना है।
अगर इस काम को लगातार आप जो एक महीना से लेकर के 40 दिनों तक अगर इस उपाय को कर लेते हैं तो बवासीर की समस्या आपको हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, इस तरीके से बवासीर के रोगियों के लिए अच्छा खासा कारगर साबित होता है। ठीक है, अगला नंबर की यदि फायदे की बात की जाए तो यह पथरी में भी अच्छा खासा, मतलब आपके गुर्दे में पथरी बन गया, मूत्राशय मार्ग में पथरी बन जाते हैं तो लोग दवा कराते रहते हैं, बड़ी से बड़ी पथरी को भी यह गांठ करके गला करके निकालने में मददगार साबित होता है। ठीक है, कैसे करना है थोड़ी सी सावधानी से आप जो सुन लीजिए। इसके मदार का जो फूल होता है सफ़ेद वाले, सफ़ेद वाले कम से कम दस फूलों को लेना है और दस फूलों को पीस करके आपको एक गिलास दूध में मिला लेना है। एक गिलास दूध में दस फूलों को पीस करके घोल लीजिए और उस घोल को हर सुबह लगातार अगर आप 40 दिन तक पीते हैं, ठीक है, लगातार 40 दिन तक पीते हैं तो यह जो गुर्दे और मूत्राशय की पथरी अगर बड़ी से बड़ी रहती है तो 40 दिन में ही, कुछ लोगों को तो 15 दिन में निकाल कर अगर छोटी छोटी रहती है तो यूँ ही निकल जाते हैं, और कुछ लोगों को अगर नहीं निकलता तो 40 दिन तक जाते जाते वह किसी भी तरीके से वह निकाल ही देता है। गुर्दे की पथरी, मूत्राशय मार्ग की जो पथरी होती है वह बिल्कुल ही निकालने में कारगर साबित होता है। ठीक है, तो इस तरीके से यह जो मदार का पेड़ है, सफ़ेद आंकड़े का जो पेड़ है, हमारे लिए हर तरीके से ज़बरदस्त साबित होता है, चाहे इसके औषधि गुणों की बात किया जाए या तांत्रिक गुणों की बात किया जाए, हर तरीके से फ़ायदेमंद होता है। इसलिए मदार का अगर आपको कोई भी तरीका अगर समझ में आता हो, आसान लगता हो, तो आप इन उपायों को अवश्य करिएगा। भगवान शिव के विशेष कृपा जब आपके जीवन पर पड़ती है तो हर तरीके से यह उपाय कारगर होते हैं। लेकिन साथ ही साथ मैं आप लोगों से एक और विनती करना चाहता हूँ कि अगर आप इन उपायों को करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब तक आपको भगवान पर भरोसा नहीं होगा, विश्वास नहीं होगा, तब तक आपका कुछ नहीं हो सकता। भगवान शिव की जब कृपा लगती है तो आपके साथ में सब कुछ अच्छा होने लगता है। इसलिए आप इन उपायों को करिए, साथ ही साथ भोले बाबा भगवान शिव के आप कृपा के पात्र भी बनिए, तब जा कर के आपका हित होगा, वरना कुछ नहीं हो सकता है। आप दवा कराते रहिए, कुछ नहीं होगा। भगवान शिव के कृपा के पात्र बनना बहुत ही जरूरी होता है।